अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी दिल्ली का बहुत ही मशहूर शादियों वाला बड़े के korma की रेसिपी, जिसको आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही इजी तरीके से। कुछ घर के इंग्रेडिएंट के साथ आप इसको बनाकर तैयार कर लेंगे और टेस्ट में तो इसका कहना ही क्या। रेसिपी पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। korma बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक केजी यानी एक किलो गोश्त ले लिया है बड़े का। अच्छे से इसको हमने वॉश कर लिया है। आज हम एक किलो की क्वांटिटी में बनाने वाले हैं। और यहाँ पर देखिए एक वेसिल में हमने ऑयल गरम कर लिया है। 250 ग्राम 250 ग्राम तेल है। यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। वैसे इसमें रिफाइंड ऑयल का यूज़ होता है या फिर घी का यूज़ होता है, तो आप जो ऑयल लेना चाहें वो ले सकते हैं। ऑयल को हमने पहले बहुत ज़्यादा गर्म कर लिया था, उसके बाद थोड़ा सा ठंडा कर लिया और मीडियम टू हॉट ऑयल पर हम प्याज को फ्राई करेंगे। इससे ये होता है मीडियम टू हॉट ऑयल पर जब हम प्याज फ्राई करते हैं ना, तो प्याज हमारे एकदम क्रिस्पी बनते हैं और बिल्कुल भी कलर ज, इसका जलता नहीं है, बिल्कुल एकदम गोल्डन से फ्राई होते हैं। तो देखिए प्याज यहाँ पर फ्राई हो चुके हैं, इस तरह के कलर पर आ जाए तभी आपको इसमें ऐड कर देना है मखाने। तो यहाँ पर देखिए हमने 20 से 25 मखाने ले लिए हैं, वो ऐड कर दिए हैं। इनको भी हमने प्याज के साथ फ्राई कर लिए हैं। अब इनको निकाल लेना है हमें एक प्लेट में। ये देखिए बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही आप प्याज को फ्राई कीजिएगा और जब एंड में थोड़ा फ्राई होने लगे तब इसको आप हाई फ्लेम पर थोड़ा सा पकाइए, इस तरह सा कलर आ जाएगा। अब देखिए एक प्लेट में निकाल लिए हैं और इसको हमने रख देना है, फ्रिज में रख दीजिए, इससे कि ये टोटली ठंडे हो जाएंगे। अब उसी ऑयल में, ऑयल ठंडा हो चुका है, इसी में हमने गोश्त ऐड कर देना है। इसी में हम ऐड कर देंगे 250 ग्राम दही, यानी 250 ग्राम दही ऐड कर दिया है। फ्रेश दही लीजिएगा, खट्टा मत लीजिएगा। और एक टेबल स्पून यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है। और अब यहाँ पर लेना है हमें दो तेज पत्ते और 10 ले लेनी है हरी इलायची, आधा टीस्पून शाही ज़ीरा और 10 लौंग, तो ये ऐड कर देनी है। और इसके बाद हमने इसमें ऐड कर देना है दो इंच का अदरक का टुकड़ा, जिसको हमने जूलियंस में कट कर लिया है, तो ये ऐड कर देंगे। और अब ऐड करना है हमें यहाँ पर पाउडर मसाले। तो इसके लिए हमने यहाँ पर चाहिए एक टीस्पून पीली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर अच्छा आएगा, और दो टेबल स्पून धनिया पाउडर और दो टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा, जितना भी आप खाना पसंद करते हो। यहाँ पर मैंने दो टीस्पून नमक ऐड किया था तो परफेक्ट था। अब इसको हमने देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है, बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ऑयल की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम कर सकते हैं, बट जो दावतों वाला गोश्त होता है उसमें ऑयल ज़्यादा जाता है, तो अगर आप चाहें तो कम ऑयल में भी बना सकते हैं, परफेक्ट रेसिपी बनेगी। अब इसको हमने कवर कर दिया, एक बॉयल आने देंगे हाई फ्लेम पर। उसके बाद फ्लेम को हमने बिल्कुल लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हमने एक घंटे के लिए पकने के लिए छोड़ देना है और इसमें हमने कोई पानी का यूज़ नहीं करना है। जो गोश्त और दही डाला है हमने वो अपना पानी रिलीज़ करेगा। अब देखिए यहाँ पर हमने खुशबू के मसाले ऐड करने हैं। तो वन फोर्थ जायफल, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, पाँच हरी इलायची, एक बड़ी इलायची और एक फूल जावित्री का। और देखिए बड़ी इलायची के हमने इस तरह से सिर्फ बीज लेने हैं, छिलका नहीं लेना है, ठीक है। और अब इसका हमने देखिए बीज निकाल लिया, इसको हमने कूट लेना है। आप चाहे मिक्सी जार में भी इसका पाउडर बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम कूट लेंगे इसको। और देखिए ये पाउडर बनकर तैयार हो चुका है। तो इसका हमने आधी क्वांटिटी गोश्त में लास्ट में ऐड करेंगे। और अब देखिए यहाँ पर प्याज भी हमने फ्रिज में ठंडे होने के लिए रख दिए थे, एकदम क्रिस्पी से देखिए ठंडे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। और कलर भी बहुत अच्छा आया, प्याजों का बिल्कुल भी जले नहीं है। अब देखिए ग्लास की मदद से हम इसको क्रश कर लेंगे। मखाने भी हमें क्रश कर लेने हैं, प्याज भी क्रश कर लेने हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने इनको क्रश कर लिया। अब इसी टाइम पर आप इसमें दो टीस्पून नारियल पाउडर भी ऐड कर लीजिएगा। यहाँ पर मेरे माइंड से निकल गया था, तो आप ज़रूर ऐड कीजिएगा दो टीस्पून नारियल पाउडर, यानी डेसिकेटेड कोकोनट नारियल पाउडर, गरी का बुरादा। अब देखिए गोश्त को पकते हुए लो फ्लेम पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर एक घंटा हो चुका था। तो यहाँ पर हमने चेक कर लिया था और गोश्त 80 परसेंट तक कुक हो गया है। अब इसको हमने अच्छे से भूनना है हाई फ्लेम पर। तो अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने प्याज और मखाने और नारियल पाउडर ऐड किया था ना, वो ऐड कर देंगे। और अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स करने के बाद ये देखिए हाई फ्लेम पर मिक्स किया है। यहाँ पर हम तोड़ कर दिखाते हैं, बोटियाँ देखिए एकदम गल गई हैं। और बाकी ये पकाते पकाते खुद ही कुक हो जाएंगी। थोड़ा जब टेन परसेंट रह गया है तो जब हम इसको पकाएंगे थोड़ा सा तो खुद ही कुक हो जाएगा। अब देखिए अच्छे से इसको हमने भून लिया है। और अब फ्लेम को आप बिल्कुल लो कर दीजिए और लो फ्लेम पर इसको कवर कर दीजिए और 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए इसी तरह। तो 10 मिनट हो चुके हैं, आप फिर से खोल कर देख लेते हैं। हमने इसमें कोई पानी वगैरह यूज़ नहीं किया है। तो अब इसको मिक्स करते हैं। ये देखिए एकदम दानेदार सा korma बनकर यहाँ पर तैयार हुआ है, ये देख सकते हो। और खुशबुओं का तो इसको माशाल्लाह कहना ही क्या, इतनी अच्छी खुशबुएं आ रही हैं कि जब आप बनाएंगे तो आपका पूरा घर महक जाएगा। तो यहाँ पर दावतों वाली खुशबुओं वाला ये korma बनकर रेडी हो रहा है। तो देखिए अगर आप इसमें ग्रेवी बनाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर लीजिएगा और पानी ऐड मत कीजिएगा। दूध ऐड करेंगे तो आपकी ग्रेवी एकदम रिच बनेगी और थोड़ी सी अगर ग्रेवी चाहते हैं तो, वरना ये ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर फ्लेम को अभी लो किया हुआ है और जो हमने खुशबू वाला मसाला बनाया था वो आधा मसाले की क्वांटिटी हम इसमें ऐड कर देंगे। आधा मसाला आप स्टोर कर कर रख सकते हैं। और यहाँ पर आधा टीस्पून केवड़ा वाटर ऐड कर देना है। अगर आपका लाइट फ्ले लाइट वाला केवड़ा है तो आप इसमें एक टेबल स्पून या दो टे, टेबल स्पून ऐड कर सकते हैं। अगर स्ट्रॉन्ग वाला है तो आधा टीस्पून इसमें ऐड कर लीजिएगा। बस अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को यहाँ पर हमने बंद कर देना है और इसको हमने कवर कर कर रख देना है दस मिनट के लिए फ्लेम बंद पर ऐसे ही रख देंगे ताकि इसमें अच्छे से खुशबुएं रच बस जाएँ। अब देखिए korma हमारा यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है। ये देखिए एकदम दानेदार सा korma बना है, आप देख सकते हैं।
और ऑयल की क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं। ऑयल की वजह से एक अच्छी डिश आप मिस कर देंगे, तो आप चाहें तो ऑयल की क्वांटिटी कम कर लीजिएगा। अब यहाँ पर सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पर मैं आपको तोड़कर दिखाना चाहूँगी। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से गोश्त कुक हुआ है और ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छी खुशबुएं आ रही हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छा बना। तो आप तंदूरी रोटी के साथ इसको सर्व कीजिएगा। अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।